सो हेलो एवरीवन, मैं हूं shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji. मेरे प्यारे बच्चों, शाम के पांच बज चुके हैं और आपके शिवम सर आपके सामने लाइव आ चुके हैं। तो जल्दी से पहले एक बार बताइएगा क्या आपको मेरी आवाज आ रही है और क्या आप लोग मुझे सही से सुन पा रहे हैं कि नहीं। ये सेशन आज का बहुत मजेदार होने वाला है। मैंने कल एक पोल किया था कि बच्चों क्या चाहते हैं आप लोग, तो सभी ने बोला कि sir one shot one shot one shot. तो बहुत सारे चैप्टर का वन शॉट हम कर चुके हैं जिनका लिंक आपको आ, मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो आपको प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएगा। तो जल्दी से मुझे पहले ये बताना क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है और क्या आप लोग यहाँ पे मुझे सुन पा रहे हो कि नहीं। चलिए बहुत बढ़िया, जैसा बच्चे बोल रहे हैं कि sir everything is perfect, okay so great. चलिए हम लोग आज के इस सेशन को शुरू करते हैं। सेशन बड़ा मजेदार होने वाला है आज का। क्या करेंगे हम वो आपने स्क्रीन पे देख लिया है कि जैव प्रक्रम का आज हम लोग यहाँ पे वन शॉट करने वाले हैं। और वन शॉट हम ऐसा करेंगे कि एक चैप्टर में पूरा ये मतलब एक ही डेढ़ घंटे में पूरा चैप्टर भी फिनिश होगा और साथ ही साथ हम कैसे क्वेश्चन पेपर में आएंगे वो भी डिस्कस कर पाएंगे। शुरू करें आज के सेशन को फाइनली। ग्रेट, चलिए भाई, तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि सजीव और निर्जीव क्या होता है। ठीक है, तो बच्चों जो चीजें क्या होती हैं समय के साथ बढ़ती हैं, यानी उनमें वृद्धि होती है, है ना, वो सारी चीजें हमारी कैसी हैं, सजीव है। और अगर हम निर्जीव की बात करें यानी नॉन लिविंग थिंग्स की बात करें तो ये जैसी है इनके शेप में साइज में ऐसा कुछ भी परिवर्तन नहीं होगा। और साथ ही साथ इनमें एक चीज नहीं होगी और वो होगा जैव प्रक्रम, यानी कि इसमें ऐसा नहीं होगा कि हो सकता है कि एक नए बच्चे का जन्म करें या हो सकता है कि इनके कान जो हैं वो चेंज हो, बढ़े, या इनकी आंखें जो है ये देख सके, मतलब ऐसी चीजें नहीं होंगी। तो इसका मतलब है कि हाँ जो निर्जीव है उनमें ये सारी चीजें नहीं होंगी, यानी जैव प्रक्रम वो नहीं कर पाएंगे, जैसे सांस लेना, है ना, और उनकी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेट नहीं होगा, यानी सर्कुलेशन नहीं होगा, वो परिवहन नहीं होगा। या फिर हम लोग बात कर सकते हैं वो उत्सर्जन नहीं करेंगे, यानी अपनी बॉडी से वेस्ट मटेरियल को बाहर नहीं निकालेंगे। ये सारी चीजें जो हैं वो निर्जीव में पाई जाती हैं, है ना, कि अगर ये सारी चीजें उसमें नहीं होंगी। जो सजीव होगा उसमें सारी चीजें होंगी, उत्सर्जन भी होगा, श्वसन भी होगा, ब्लड भी सर्कुलेट करेगा, यानी परिवहन भी होने वाला है, ये सारी चीजें इसमें होंगी। तो बच्चों आवाज वगैरह सब आ रही है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो है हमारा कि आगे हम लोग चलेंगे, फिर हमारे पास है कि इस चैप्टर में आखिर बच्चों मुझे क्या-क्या पढ़ना है। तो आप यहां देख सकते हैं कि वे सभी प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से अनुरक्षण का काम करते हैं। अनुरक्षण का मतलब होता है कि भाई मेंटेनेंस का काम करेंगे।
बॉडी को जब भी जरूरत होगी तो क्या करेंगे भाई, पोषण। बॉडी के लिए पोषण क्या है, जरूरी है, यानी कि खाना पीना ये सब अपनी हमारी बॉडी के लिए क्या है, बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये सारी चीजें कहाँ होंगी, पोषण में। अब इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, हमें इस चैप्टर में पढ़ना है कि जंतुओं में पोषण कैसे होता है। हमें इस चैप्टर में पढ़ना है कि किस प्रकार से मानव में पोषण होता है, किस प्रकार से एक कोश की जीव में पोषण होता है, जैसे कि अमीबा, यानी ये सारी चीजें यहां डिस्कस होंगी। इसके बाद हम बात करेंगे श्वसन की। श्वसन यानी कि किस प्रकार से ऑक्सीजन हमारी बॉडी के अंदर जाएगी, बाहर कैसे आएगी, ये सारी चीजें हमको श्वसन में पढ़नी है। फिर हम बात करें परिवहन की, किस तरीके से ब्लड जो है ना हमारी बॉडी के अलग-अलग पार्ट में घूमता है, कैसे वो हृदय में जाता है, कैसे वो अलग-अलग पार्ट में जाएगा, ये सारी चीजें हमको तीसरे पॉइंट में यानी इसके तीसरे भाग में पढ़ना है। चौथी चीज है कि उत्सर्जन यानी एक्सक्रीशन, इसमें हम लोगों को पढ़ना है कि किस तरीके से बॉडी में, बॉडी से वेस्ट मटेरियल बाहर निकलेगा, मल के रूप में, मूत्र के रूप में, किस तरीके से ये सारी चीजें होंगी, ये सब हम लोगों को यहां पर पढ़ना है। तो बच्चों उम्मीद है पूरा समझ में आया होगा कि क्या है आज के इस चैप्टर में और क्या होने वाला है। बच्चों यहां पे आप देख सकते हो सबसे पहला जो हमारा है वो है पोषण। बहुत सिंपल सा है, जरा ध्यान से देखो बच्चों क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है कि जीवों द्वारा ग्रहण किए गए भोज्य पदार्थों अथवा अन्य खाद्य पदार्थों का पदार्थों का अन्य खाद्य पदार्थों का पाचन करके, यहां पे ये चीज ना ये हटा दो यहां से, अन्य खाद्य पदार्थों का पाचन करके क्या करना है, अन्य खाद्य पदार्थों का पाचन करके उससे ऊर्जा का अवशोषण करना क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि हमारे पास मान लीजिए कोई भी एक खाद्य पदार्थ है, खाद्य पदार्थ में जानते हो क्या आ जाएगा, जैसे तुम लोग जाते हो ना पिज्जा खाने, तो भाई ये क्या हो गया, खाद्य पदार्थ हो गया। भाई खाद्य पदार्थ में और क्या आ सकता है, आप लोगों को चीनी बड़ी अच्छी लगती है, चाय पीने का मन करता है, उससे ग्लूकोज मिलता है हमारी बॉडी को, है ना, कॉफी पीने का मन करता है, सब खाद्य पदार्थ हैं। मन किया तो सेब भी खा लिया, वो भी क्या है, एक प्रकार का खाद्य पदार्थ भी है। तो इससे भी क्या होगा कि हाँ हमारी बॉडी को क्या मिलेगा, पोषण मिलेगा। तो अब ये जो खाद्य पदार्थ होते हैं ये क्या होते हैं, ये हमें क्या पदार्थ करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। क्या करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। उस ऊर्जा से क्या होता है, हमारे शरीर की वृद्धि होती है, और हमारे शरीर में जो वृद्धि होती है इस पूरी प्रक्रिया को ही हम क्या बोल देते हैं, इसको ही पोषण बोल देते हैं। बोलो क्या ये बात समझ में आ गई? तो अगर आपसे कोई पूछता है कि भाई पोषण क्या है, तो खाद्य पदार्थ से खाद्य पदार्थ को क्या करना, पाचन करना, और पचाकर फिर उसके बाद उससे क्या करना, ऊर्जा लेना और अपने शरीर की वृद्धि करना। इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, इसी को बोल देते हैं कि एक बच्चा कह रहा सर जी आप बिल्कुल बदल गए, ऐसा तो नहीं है यार। <laughs> क्या हुआ, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है क्या? ग्रेट, चलो अब उसके बाद ये क्या हुआ कि खाद्य पदार्थ से पाचन करना, पाचन करने के बाद ऊर्जा, ऊर्जा के बाद फिर क्या हो जाएगा, हमारे शरीर की वृद्धि, और इसी को बोलेंगे कि हाँ जी यही हमारा पूरी प्रक्रिया क्या कहलाती है, पोषण कहलाती है। तो यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं। चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे डिस्कस करते हैं बच्चों। ओके डन। अब जरा ध्यान से देखिए बच्चों, अब है हमारे पास कि ये पोषण होता कितने प्रकार का है। तो पोषण दो प्रकार का होता है। पहला पोषण कहलाता है हमारा स्वपोषण और दूसरा कहलाता है हमारा परपोषण। अब स्वपोषण क्या होता है और परपोषण क्या होता है, जैसे मैं बात करूं, जो लोग अपना खाना खुद बनाते हैं और खाना बनाने के बाद अपने शरीर की वृद्धि के लिए खुद ही रिस्पॉन्सिबल है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपका मन किया कि नहीं इस तरीके से सेब आपने खा लिया, अब होगा क्या, आपने सेब तो खा लिया, इसका मतलब ये भोजन बना था ना, किसने बनाया था, पेड़ पौधों ने, आपने सेब खा लिया, इससे क्या हुआ, आपने क्या किया, परपोषण किया, यानी कि आप किसी दूसरे पे आश्रित हैं। सोचो एक बार, अगर ये सेब ना होता, सब्जियां ना होती, दाल नहीं होती, तो क्या हम लोग जी पाते? नहीं। पानी नहीं होता तो क्या हम जी पाते? नहीं। इसका मतलब क्या है कि ये किसमें आएगा, परपोषण में, यानी कि ये हम लोग मानव जो है ना वो क्या है, परपोषण करेगा, और जो करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, परपोषी, है ना। और जो अपना पोषण खुद ही कर ले उसको बोलेंगे स्वपोषी, और उस पूरी प्रक्रिया को क्या बोलेंगे, स्वपोषण। बोलो यहां तक तो क्लियर समझ में आ गया होगा, आसान है, बहुत आसान है। आगे चलते हैं। अब ना देखो जरा ध्यान से, परपोषण भी क्या होता है, तीन प्रकार का होता है। स्वपोषण तो समझ में आ गया आप लोगों को, कुछ भी नहीं है कि जो अपना भोजन स्वयं बनाए और उसके बाद स्वयं बनाने के बाद जितने पेड़ पौधे हैं वो सब क्या करते हैं, स्वपोषण करते हैं। आगे अभी हम लोग इसको पढ़ेंगे, ठीक है। अब पहले हम बात करते हैं परपोषण की। परपोषण कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का। पहला प्राणी संभोजी, दूसरा मृतोपरजीवी, तीसरा परजीवी। अब इनको हम अलग अलग डिस्कस करते हैं बच्चों। देखो बच्चों, अब यहां पे पहले हम करेंगे स्वपोषण को। वह जैव प्रक्रम जिसमें अपने भोजन, जिसमें जीव अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर ले, उसको हम क्या बोलेंगे, स्वपोषण बोलेंगे। जैसे हरे पादप, पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। जो बच्चे हमसे बहुत पहले से पढ़ रहे थे उन सभी को बोलना चाहूंगा कि भाई आप लोग जो है क्या करें, कॉपी लेके बैठे और रिवीजन करना शुरू कर दें इस आज के लेक्चर से। रिवीजन करेंगे तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आएंगी। आपने पहले से चैप्टर पढ़ रखा है, वेरी गुड, रिवीजन करना स्टार्ट कर दो, राइट। और जो बच्चे पहली बार पढ़ रहे हैं वन शॉट से अपना पूरा कंप्लीट कर लें।
तो बच्चों क्या हुआ कि वह प्रक्रम, वह जैव प्रक्रम जिसमें जीव अपने भोजन का निर्माण स्वयं करे उसे क्या कहेंगे? स्वपोषण। जैसे हरे पादप, पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसी को हम स्वपोषण कहते हैं। अब यहां पे एक शब्द आया कि भाई ये प्रकाश संश्लेषण क्या है, इसको अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। अब बात करते हैं परपोषण क्या है, कि भाई ये परपोषण क्या है। वह प्रक्रम जिसमें जीव अपने भोजन का निर्माण स्वयं ना कर पाए, दूसरे पे आश्रित हो। जैसे मानव पेड़ पौधे पे आश्रित है, मानव दूसरे जीव पे आश्रित है, मछलियां खाते हैं कुछ लोग, तो क्या है वो दूसरे जीव पे आश्रित है, है ना। तो इस तरीके से क्या हुआ कि वह प्रक्रम जिसमें जीव अपने भोजन का निर्माण स्वयं ना करके दूसरे जीव द्वारा निर्मित किए गए भोज्य पदार्थों से पोषण प्राप्त करे, उसको क्या बोलते हैं? परपोषण कहते हैं। जैसे मानव क्या है? परपोषी है। आ गई मेरी बात समझ में? चलिए भाई, अब उसके बाद हमारे पास कि जीवों में परपोषण तीन प्रकार का होता है, तीनों की परिभाषा नीचे लिखी है सर ने, एक एक पॉइंट आपको बता देंगे एक बार में, ठीक है। क्या है बच्चों हमारे पास? यह है प्राणी संभोजी, और मैंने इसके ना डिटेल्ड वीडियो बना रखे हैं, आपको प्लेलिस्ट में उसका लिंक मिल जाएगा। अगर आपके पास लगता है कि अभी हमारे पास समय है और मैं पढ़ सकता हूं तो you can right. चलो भाई, बात करते हैं प्राणी संभोजी पोषण की। वह जैव प्रक्रम जिसमें जीव अपने भोजन को ठोस रूप से ग्रहण करके क्या करता है, ठोस रूप से ग्रहण करता है, उसके बाद उसका भक्षण करते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तो क्या होता है कि मानव, जैसे अभी मैं, मैंने क्या खाया, सेब खाया, एप्पल खा लिया, तो उससे क्या होगा कि भाई ठोस रूप में हमने खा लिया या तरल रूप में खा लिया, लेकिन हमने ऐसा तो नहीं किया कि जोक की तरीके से भैंस के ऊपर चिपके हैं और उसका खून चूस रहे हैं, ऐसा तो नहीं कर रहे, है ना, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं कर रहे कि मच्छर के तरीके से किसी दूसरे जीव को चूस रहे हैं, ऐसा भी नहीं कर सकते, है ना। तो ये सब क्या है कि हाँ, ये हमारा प्राणी संभोजी में आएगा। जैसे अमीबा, मनुष्य, मेंढक, ये क्या करते हैं, मेंढक क्या करता है, टर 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 और खा लिया दूसरा एक कीड़ा कोई भी, ये हमारा क्या है, मेंढक है। बोलो मजा आ गई यहां तक, ठीक है, आई इतनी बात समझ में? चलो बहुत बढ़िया, ग्रेट, डन। अच्छे से पढ़ेगा बच्चा जो उसी को समझ में आएगा। डिटेल्ड वीडियो पहले से बना रखे हैं, ये वन शॉट है तो थोड़ा स्पीड में चलेंगे सर, ठीक है, नहीं तो हमने इसको बहुत डिटेल में पढ़ा रखा है। अब इसके बाद है मृतोपरजीवी पोषण। मृतोपरजीवी पोषण क्या होता है? वह जैव प्रक्रम जिसमें जीव अपने भोजन की प्राप्ति के लिए दूसरे मृत जीव के अवशेष, जैसे गिद्ध क्या करता है मुझे बताना, जैसे क्या करता है, दूसरे मृत जीवों के अवशेषों तथा उत्सर्जित पदार्थों पर निर्भर रहता है, जैसे कवक, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, है ना, ये सब क्या है, दूसरे पे निर्भर है। गिद्ध समझिए मेरी बात को, क्या हो रहा है कि दूसरे मृत जीवों के अवशेषों तथा उत्सर्जी पदार्थों पर निर्भर हैं। जैसे पॉटी करके आए, बैक्टीरिया बहुत सारी उसमें हो गई, क्या होगा? तो वो आपकी पॉटी पर निर्भर है ना, यानी उत्सर्जी पदार्थ पर निर्भर है। तो सिंपल सा है ना कि भाई क्या है, मृतोपरजीवी, नाम से ही पता चल रहा है, मृत जीव, मृत जीवों को ये खाएगा, मृतोपरजीवी, राइट। आगे चलें, अब उसके बाद जैसे हम बात करें परजीवी पोषण, है ना, अभी हमने पढ़ा प्राणी संभोजी, भाई प्राणी संभोजी का मतलब ठोस रूप में खाएगा, एक एक चीज याद रखो। फिर उसके बाद मृतोपरजीवी, मृत जीवों के अवशेषों को खाएगा, एक एक एग्जाम्पल कर लो। उसके बाद परजीवी पोषण, वह जैव प्रक्रम जिसमें जीव अपने भोजन की प्राप्ति के लिए दूसरे जीव पर क्या होगा, निर्भर होगा, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, परजीवी पोषण बोलते हैं। उदाहरण के लिए जैसे देखो जू, है ना, जुए नहीं होते बाल में, जोंक, और एक अमरबेल। भाई ये अमरबेल ना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है अमरबेल वाला एग्जाम्पल, बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है। बोलो यहां तक समझ में आया कि नहीं, जल्दी से एक बार मुझे बता देना, फिर मैं आगे बढ़ जाऊं। डन, चलिए, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, यहां तक समझ में आ गया बच्चों को, स्क्रीनशॉट लेना, ले लेना। आगे चलते हैं। अब देखो प्राणी संभोजी में कौन कौन आया, देखो भाई अमीबा है ना, मानव, ये कौन है, मेंढक चाचा, तीनों लोग आ गए कि नहीं बोलो, अमीबा भी हो गया, मानव भी हो गया, मेंढक चाचा भी हो गए, ये सारे क्या हो गए, ये हमारे हो गए प्राणी संभोजी। आगे चलते हैं, मृतोपरजीवी को देखो भाई, बैक्टीरिया, इसको देखो बैक्टीरिया, ये क्या हो गया, कवक, है ना। तो ये समझ में आ गया कि भाई ये हमारे क्या है, मृतोपरजीवी। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि भाई प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया क्या होती है। वन शॉट चल रहा है, तेजी से चलेंगे हम लोग, पेपर पास में है इसलिए डेढ़ घंटे में पूरा चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। अब क्या हो गया बच्चों, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, बहुत सिंपल है। प्रकाश संश्लेषण एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें पेड़ पौधे क्या करते हैं, भोजन को CO2, H2O और प्रकाश की मदद से क्लोरोफिल की उपस्थिति में तैयार करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, प्रकाश संश्लेषण में पेड़ पौधे, अब मान लो पेड़ पौधे निकल गए हमारे गांव के अंकल जी, क्या हुए, शनिवार की बाजार है, मार्केट चले गए, क्या खरीद के लाए मार्केट से, कार्बन डाइऑक्साइड खरीद के लाए। फिर क्या खरीद के लाए, थोड़ा सा पानी खरीद के लाए, ठीक है। फिर क्या खरीद के लाए, फिर उसके बोले भाई, बोले कि प्रकाश यानी सूर्य की उपस्थिति भी चाहिए, और फिर बोले ना कि क्लोरोफिल भी चाहिए। क्लोरोफिल कहां पाया जाता है, पत्तियों में, है ना, हरे रंग का होता है। तो भाई ये, ये सारा मिल गया। कार्बन डाइऑक्साइड समझ लो कि सब्जी लेके आए, क्लोरोफिल मतलब तेल का काम करेगा, H2O का मतलब तो पानी बिना तो खाना बनता ही नहीं है। इसका मतलब आज भाई क्या बना रहे हैं, पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड खा रहे हैं। जैसे हम लोग क्या करते हैं, सब्जी खाते हैं, दाल खा-, खाते हैं, पनीर खाते हैं, रोटी खाते हैं, वैसे ही पेड़ पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड खाते हैं।
बात समझ में आ गई? क्या खाते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड खाते हैं। कैसे खाते हैं? बना के खाते हैं। कैसे बनाते हैं? क्लोरोफिल डालते हैं। और क्या करते हैं? पानी भी डालते हैं। और उनको उनको ना नीचे से गैस जलाने की जरूरत नहीं होती। क्या करते हैं? सूर्य का प्रकाश ले लेते हैं, उससे बना लेते हैं अपना भोजन। ठीक है, इसका मतलब ये चीजें क्या करता है, बनाते हैं। और बनाते कैसे हैं? ये मार्केट से खरीद के लाए कार्बन डाइऑक्साइड, जब घर में पानी डाला, क्लोरोफिल डाला, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति हो गई, और फिर बाद में पता चला कि देखो भाई ग्लूकोज बन गया। क्या बन गया? ग्लूकोज बना लिया इन्होंने। और ग्लूकोज के साथ साथ बगल में मानव ललचा रहा था, उसने कहा भाई मेरे को थोड़ी सी ऑक्सीजन भी दे दो, नहीं तो जीवन हमारा नष्ट हो जाएगा। तो कहा ऐसा, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, चलो भाई ऑक्सीजन भी दे देते हैं। ऑक्सीजन भी दे दिया। और उसके बाद फिर क्या निकल गया, बोले भाई तुम लोग पानी भी ले लो, क्योंकि हमने पानी ज्यादा इस्तेमाल किया था, थोड़ा बच गया, तुम भी ले लो। ये सारी चीजें हो गई। अब बोलो पेपर में मजा आएगी कि नहीं? भाई हमने बोला ना, ये डिटेल्ड हम वीडियो पढ़ा चुके हैं। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मस्ती मस्ती में सीखने की कुछ चीजें कोशिश कर रहे हैं बहुत डिटेल्ड में, कि भाई प्रकाश संश्लेषण आएगा तो वो बाजार जाने वाली बात याद आएगी। सुनिए बच्चों, बाजार जाने वाली वो बात याद आएगी कि सर ने कहा था पेड़ पौधे चले गए बाजार, खरीद के लाए कार्बन डाइऑक्साइड गैस, पानी तो डाला ही जाता है, तेल की जगह पे क्लोरोफिल डाल लेंगे, खाने में ग्लूकोज बनाएंगे, थोड़ी सी ऑक्सीजन बनाएंगे, क्योंकि मानव नामक एक चीज आल, आलसी इंसान था, उसने क्या किया, बोला भाई मेरे को ऑक्सीजन भी दे दो, और उसके बाद पानी उनसे बच गया था, थोड़ा पानी मानव को दे दिया। ठीक है, बात समझ में आ गई, क्लियर हुआ कि नहीं? एक बार जल्दी बताना एक बार बच्चों, मस्त है। चलिए भाई, अब ना बच्चे क्या करते हैं, कहते हैं सर जी ये रिएक्शन हमको याद नहीं होती, हमको मतलब ये चीज बता दो, ऐसा लिख के बता दो कि मतलब ये भूलू ना मैं। अबे हम उनसे कहते हैं ना कि मानव वो पेड़ पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड के लेने गए, फिर क्या हुआ, पानी डाला, फिर क्या हुआ, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति हुई, तो इधर लिख लो ना कि सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश लिख लो। और उसके बाद और क्या मिला उनको, पेड़ पौधों ने उनको दिया क्लोरोफिल। क्लोरोफिल उनके पास खुद ही था पत्तियों में, है ना। क्या बना दिया, ग्लूकोज बना दिया। कैसे बनाते हैं ग्लूकोज, नीचे लिखते हैं C six H twelve O six. फिर क्या बनता है, पानी भी बन जाता है थोड़ा सा। फिर क्या बनता है, सी ओ टू भी बन जाती है थोड़ी सी। इसको बैलेंस करने के लिए क्या करना है भाई, देखेंगे इधर हमारे पास छह कार्बन है, इधर हमारे पास छह कार्बन हो गए, छह से गुणा कर दिया। फिर उसके बाद देखा हमने ऑक्सीजन इधर कितने थे हमारे पास, देखो छह दूनी कितना हो गया बारह, इधर कितने ऑक्सीजन हो गए बारह बारह चौबीस हो गया टोटल। उधर देखो छह ऑक्सीजन, फिर इधर बारह ऑक्सीजन, फिर उधर छह ऑक्सीजन, टोटल कितने हो गए चौबीस। कुल मिलाकर क्या करना है, छह बारह छह और छह, आपको इस तरीके से बस बैलेंस कर लेना, इसके अलावा कुछ नहीं है बच्चों। ठीक है, आ गई बात समझ में, सभी को मजा आया यहां तक? जल्दी जल्दी बता दो एक बार। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है बच्चों, आ गई ना बात समझ में? अच्छा बालक, कोई गधा एक इंसान, फिर लोग गधा आज बुलवाई लोगे, तुम लोग मानोगे नहीं। कोई कह रहा है सर जी पानी का सूत्र गलत है, हाय एच टू ओ सूत्र होता है बालक, हो गया। चलो भाई प्रकाश संश्लेषण कर लिया। अब लेकिन समस्या ये है कि क्वेश्चन पेपर में एक बहुविकल्पी क्वेश्चन आता है और जो इस बार भी रखा होगा, और भाई अभी एक बच्चे ने हमको जो है आ, कहां से भेजा था पेपर, देवरिया साइड से कहीं से भेजा है पेपर, और उसका पेपर ना हूबहू मैंने देखा कि भाई उसके पेपर में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं था जो हमने पिछले डेढ़ से दो महीने में ना डिस्कस किया हो। दिल को तसल्ली उस वक्त ही मिली, और बड़ी तसल्ली उस वक्त मिलेगी जिस दिन आप बोर्ड पेपर देख के आओगे बच्चा, बोर्ड पेपर। और फिर होगा कि भाई ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो हमने ना पढ़ाया हो आपको। कमी कहां रहेगी, आप पढ़ोगे नहीं उसमें। ठीक है, देखो बच्चों क्या हुआ भाई, हमने बोला कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या क्या चाहिए। हमने बोला था गैस जलाते हैं मतलब हम लोग, तो सूर्य का प्रकाश उनको चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड गैस मार्केट से खरीद लाएंगे, पानी तो डाला ही जाएगा, तेल की जगह पे क्लोरोफिल डाल लेंगे, खत्म, खाना बन गया। ये सारे पदार्थ हमको चाहिए, चार चीजें चाहिए उनको, सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, जल और क्लोरोफिल। अब समस्या यह है कि भैया खाना बनता कैसे है। अब हम तो बोलते हैं कि चाय बनानी है तो पहले चाय पत्ती डालो, फिर ये करो, फिर वो करो। ये बोलते हैं, देखो भाई हम बताते हैं, हम जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस खरीद के लाएंगे उससे क्या बनेगा, जो हम पानी डालेंगे उसी से ऑक्सीजन निकलेगा, ऐसा बताते हैं। ये चार पॉइंट आपको नोट करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला चीज है कि क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करना। क्लोरोफिल क्या करता है, प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करता है। प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करना। जो प्रकाश ऊर्जा होती है वो रासायनिक ऊर्जा में बदलती है। कैसे बदलती है, सुनो मेरी बात। अभी आपने देखा था बच्चों कि इधर हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड थी, जब इसमें हम प्रकाश देंगे वो बदल जाएगी किसमें, रासायनिक ऊर्जा में, क्योंकि ये इसमें बहुत ज्यादा ऊर्जा होती है ग्लूकोज में, तो प्रकाश ऊर्जा बदल जाएगी हमारी रासायनिक ऊर्जा में। इसके बाद हमारे पास है कि जल के अणुओं का हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में अपघटन। याद रखिए जो हमारे पास जल होता है ना H two O, इससे दो चीजें मिलती हैं, ऑक्सीजन का अणु मिल जाता है और हमको हाइड्रोजन का अणु मिल जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि ऑक्सीजन का अणु कहां से मिलता है, तो कहां से मिलता है हमको ऑक्सीजन का अणु? हमको मिल जाता है बच्चों किसका, जल से मिलता है। ये क्वेश्चन बहुविकल्पी आता है, बहुत ज्यादा आता है, ध्यान रखो इस चीज को। ठीक है, आगे मेरी बात समझ में।
इसके बाद है कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन। अब बच्चों यहां पे आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे। बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2, CO2 जो होता है ना वो किसमें बदल जाता है, C six H twelve O six, और इसको कार्बोहाइड्रेट भी कहते हैं, इसको कार्बोहाइड्रेट भी कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट में बहुत सारी चीजें आती हैं, शुगर का फॉर्मूला भी आएगा, फ्रक्टोज भी आएगा, ग्लूकोज भी आएगा, ये सब कार्बोहाइड्रेट में आते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड किसमें बदल जाती है, कार्बोहाइड्रेट यानी कि ग्लूकोज में। बात समझ में आ गई? ये चार पॉइंट आपको पेपर में लिखकर आने हैं बच्चों। आगे चलते हैं बिना देर किए हुए, क्योंकि झन्नाटे से हम लोग पढ़ेंगे। ये क्या आ गया? हा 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 हा, आज पत्ती का भी छेद ढूंढना जाएगा। पत्ती, ये क्या आ गया भाई? देखो भाई, अब सबसे पहले बात करते हैं कि अगर कोई भी पत्ती है, पेड़ पौधों पे आपने पत्तियां तो देखी होंगी, उसमें क्या होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं, लेकिन वो छेद हमको दिखाई नहीं देते। क्यों नहीं दिखाई देते? इतने छोटे ही होते हैं कि दिखाई कहां दे जाएंगे, और दिखाई दे जाते तो जो कीड़े ऊपर ऐसे घुमा करते हैं ना, पत्ती के अंदर घुस के बैठ जाते, ऐसा होएगा ही नहीं पाएगा। अब होता क्या है कि पत्ती के अगर हम बहुत ज्यादा जूम करके माइक्रोस्कोप से देखें तो हमको पता चलेगा कि भाई देखो इस तरीके का छेद होगा। कैसा छेद होता है मैं बना के दिखाता हूं बच्चों। कुछ ऐसा छेद होता है, बहुत अच्छे से सुनना। सेम का बीज आपने देखा है? सेम का बीज बिल्कुल वैसे होता है। चलो भाई मैं चित्र बना के आपको दिखाता हूं कुछ ऐसे, ठीक है, जैसा आपको बना के दिखा रहा हूं। ये मैं कई बार बना के भी दिखा चुका हूं। अभी मैंने आ, एक और क्लास लिया था, उसमें भी मैंने आपको बना के दिखाया था कि कुछ ऐसा होता है चित्र, देखो, ठीक है। और इसको हम बोलते क्या है, इसको हम बोलते क्या है, इस चित्र का नाम क्या होगा, इसको हम बोलते हैं रंध्र। रंध्र क्या होता है, एक प्रकार का चित्र हो, आ, छेद होता है। क्या होता है, छिद्र। और रंध्र में होता क्या है, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, रंध्र में होता क्या है, इसी से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आवागमन होता है, ठीक है। तो यहां पे, यहां पे छोटे छोटे ये क्या होंगे, बिंदु, ठीक है। फिर उसके बाद इसी में केंद्रक पाया जाएगा यहीं पे, ठीक है, यहीं पे केंद्रक पाया जाएगा। फिर उसके बाद यहां से इसके अंदर कौन जाएगा, ध्यान से देखते जाओ बच्चों, ये कई बार बना के दिखा चुका हूं। इसके अंदर हमारी कार्बन डाइऑक्साइड जाती है, बाहर क्या आती है, ऑक्सीजन गैस बाहर आती है इससे, ठीक है। और उसके बाद यहां पे ही क्या होता है, हरे हरे कलर के, अभी आप कंफ्यूज हो जाओगे कि सर कभी सफेद कभी हरा, तो ये देखो, ये भी आप चाहो तो हरे कलर के बना सकते हो इसको, ठीक है। यहां हरे कलर के छोटे छोटे सर ने क्या बना दिए, बिंदु, और इनको क्या बोलते हैं, ये हमारे क्या है, क्लोरोफिल, ठीक है।
क्लोरोफिल। मेरी बात समझ में आ गई, ये क्या है? क्लोरोफिल। बोलो यहां तक समझ में आ गया। यानी पादप की पत्तियों तथा अन्य कोमल वायवीय भागों की बाह्य त्वचा में छोटे छोटे क्या पाए जाते हैं? छिद्र पाए जाते हैं। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर जी एक बात बताइए, ये जो रंध्र होता है और एक वात रंध्र होता है, क्या ये दोनों सेम हैं? बेटा मुझे एक बात बताओ, हिंदी तो पढ़े ही होगे, वात का मतलब क्या होता है? वात का मतलब होता है हवा, वायु, है ना। इसका मतलब वे रंध्र जिससे वायु का आवागमन होता है उनको हम लोग वात रंध्र कहते हैं। और जो रंध्र है ना वो और भी रंध्र होते हैं, समझने की कोशिश करें हमारी बात को। जैसे बहुत सारे छिद्र होंगे, सबको रंध्र बोलेंगे, लेकिन जो वात रंध्र होंगे ना उनको हम बोलेंगे कि हाँ इसमें हमारी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आवागमन होगा। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि रंध्र क्या है तो आप वात रंध्र की परिभाषा बता सकते हो। लेकिन अगर आपसे यह पूछा गया कि वात रंध्र क्या है तो आपको बस इतना बताना है कि वे छिद्र जो पत्तियों पे पाए जाते हैं और इनसे गैसों का आदान प्रदान होता है, इनको हम रंध्र बोलते हैं। और यह क्या है? हमारे छिद्र हैं। ठीक है, आ गई मेरी बात समझ में? मुझे नहीं लगता कि किसी बच्चे को कोई भी समस्या हो जाएगी। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया मेरे प्यारे बच्चों? ठीक है, क्लियर हुआ? फिर से सुन लो मेरे प्यारे बच्चों, कुछ लोगों को ज्यादा डिस्टर्ब है मैं समझ रहा हूं। यहां पे लिखा हुआ है एच टू ओ। हमने लिखा है कि जो हमारे जल के अणु होते हैं वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट जाते हैं। तो भाई देखो, हाइड्रोजन जो एच टू हाइड्रोजन है, ये हमारा एच टू हाइड्रोजन अणु में टूटेगा और ऑक्सीजन में टूटेगा, फिर उसके बाद इसको और ऑक्सीजन अणु के मिल जाएंगे, फिर मिलके वो पानी बना लेगा, राइट। तो आप यहां देख सकते हो पूरी रिएक्शन है कि कार्बन डाइऑक्साइड जब जल के साथ रिएक्ट करेगा और इसको सूर्य का प्रकाश मिलेगा और क्लोरोफिल मिलेगा और साथ ही साथ ये ग्लूकोज बनाएगा, ऑक्सीजन बनाएगा और हमारे पास ये हमारा बना देगा एच टू ओ। ठीक है बच्चों, यहां तक तो सभी को क्लियर है, रंध्र समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब रंध्र और रंध्र के खुलने और बंद होने की प्रक्रिया क्या होती है? देखो इस चित्र में जो अभी हमने आपको चित्र बनाया था, ये जो आपको ये दिखाई दे रहा है इनको बोलते हैं द्वार कोशिकाएं। क्या बोलते हैं? द्वार कोशिकाएं। ये क्या करती हैं, जैसे शादी बारात में गए होगे तुम लोग, ऐसे गेट मैन ऐसे डंडा लिए ऐसे खड़े होते हैं, एक उधर से एक इधर से, वैसे एक इधर से एक इधर से। ये इनका काम क्या है? ये खुलती हैं बंद होती हैं। वो लोग भी तो ऐसे डंडा लगा रहे थे, ऐसे खुलती हैं फिर बंद होती हैं। अब होता क्या है कि जब इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड गैस जाती है तो ये पत्ती फूल जाती है, और जब ऑक्सीजन बाहर निकलती है तो फिर से पिचक जाती है, फिर से ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड जाती है फिर से फूल जाती है, और ऑक्सीजन बाहर निकलती है तो फिर से पिचक जाती है। मजा आ गई बच्चों यहां तक?
आगे चलते हैं हम लोग। अब यही चीज यहां लिखी है कि रंध्रीय गतिविधियां द्वार कोशिकाओं पर निर्भर करती हैं, यानी गेटमैन पर निर्भर करेगी। अगर गेटमैन कमजोर है तो झम में से घुस जाओगे अंदर, और गेटमैन अगर मजबूत है तो जरा बिना इजाजत के घुस के दिखाना, मजा नहीं आएगी, ठीक है। तो ये क्या होगा कि जब प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है, जब नहीं होती है तब पौधा इन छिद्रों को क्या कर लेता है, बंद कर लेता है। वैसे गेट में नहीं होता, जब कोई नहीं जा रहा है तो बेचारे डंडा लिए खड़े हैं, ऐसे कट्टम लगाए ऐसे, और जैसे हट गए तो ये अपना डंडा इधर हटाए, अपना डंडा इधर हटाए, सेम वही चीज है। समझ में आ रही मेरी बात? आगे चलें क्या हम लोग? फिर क्या होता है, इन छिद्रों को खोलना और बंद होना द्वार कोशिकाओं का क्या होता है, कार्य होता है। गेटमैन है ना, उसका एक काम है कि भाई खोलना बंद करना, इसके अलावा कुछ नहीं। द्वार कोशिकाओं का काम क्या है, खोलना बंद करना, खोलना बंद करना, खोलना बंद करना। फिर इसके बाद क्या हुआ, द्वार कोशिकाओं में जब वायु अंदर जाती है ना तो क्या हो जाती है, फूल जाती है। इसके अलावा बच्चों कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। आ गई मेरी बात समझ में? यहां तक सारे बच्चों को हो गया है क्लियर बहुत अच्छी तरीके से। आखिरी में मैं सारे स्क्रीनशॉट लेने का पूरा मौका दूंगा आपको, बिल्कुल टेंशन मत लो, अभी आप पहले पढ़ते जाओ, ठीक है। अंत में मैं जो है मौका पूरा दे दूंगा। अब आते हैं हम लोग अमीबा पर कि भाई अमीबा में कैसे होता है पोषण। तो बच्चों पहला क्वेश्चन आएगा पेपर में कि अमीबा होता क्या है। बच्चों ये एक कोशिकीय है। मैं आपको फिर बता रहा हूं, अगर आपने ये चैप्टर अभी तक नहीं पढ़ा है, डिटेल्ड में पढ़ना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। वक्त ज़्यादा लगेगा लेकिन हाँ डिटेल्ड में अगर पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो, कोई भी समस्या नहीं है, आप डिटेल्ड में जाके पढ़ सकते हो बच्चों, ठीक है, डिटेल्ड में जाके पढ़ सकते हो। चलो अमीबा क्या होता है, एक कोशिकीय है, यानी ये यूनिसेलुलर है। ये क्या करता है, अपनी सतह पर, इसकी सतह पे क्या होती है, कुछ उंगलियों की तरह से इस तरीके से उंगलियां जैसी बनी होती है। मैं इसको अलग बना के आपको दिखा देता हूं, चलो अलग बना के दिखा देता हूं। देखो बच्चों, मान लीजिए कि यह है हमारे पास अमीबा, राइट, यह हमारे पास अमीबा है। अब क्या होगा, इस अमीबे का एक केंद्रक होता है और बाकी इसके अंदर इस तरीके से क्या होता है, जीव द्रव जो है भरा होता है, ठीक है, बात समझ में आ गई। इसके अंदर जीव द्रव भरा होता है, ये क्या है, अमीबा। अब क्या होगा, ये अमीबे को जब अपना पोषण करना होगा तो कैसे पोषण करेगा, ये अपना ना मुंह ऐसे फैलाएगा, ठीक है। जब आपको मम्मी से कुछ मांगना होता है तो आप क्या करते हो, ऐसे फैलाते हो ना मुंह, मम्मी दे दो। तो ये क्या करेगा, ये ऐसे फैलाएगा और इधर से कौन आएगा, ध्यान से देखना बच्चों, इधर से वो भोजन का कण इसकी तरफ आने की कोशिश करेगा। इनको क्या बोलते हैं, जो ये ये दोनों आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, इन दोनों का नाम कुछ होता है, इनको अंग्रेजी में कहते हैं स्यूडोपीडिया। क्या बोलते हैं, स्यूडोपीडिया, ठीक है। अब लेकिन इनको हिंदी में बोल देते हैं कि हाँ ये इसके क्या है, पादाब हैं।
क्या है? पादाभ। इनको क्या बोलते हैं? पादाभ। आगे चलते हैं। अब उसके बाद ये क्या करेगा, अपने अंदर इसको ले लेगा, यानी कि अभी इसका तो केंद्रक था, अगला स्टेप में क्या करेगा, ये इसको अपने अंदर ले लेगा, कुछ ऐसे, ठीक है, ये इसके अंदर जाएगा, ये तो केंद्रक हो गया इसका। फिर उसके बाद ये इसके अंदर जाने की कोशिश करेगा, अंदर पहुंच गया इसके। अब क्या करेगा, इसको ये पाचित कर लेगा, यानी उस पाचन की क्रिया को हम स्वांगीकरण कहते हैं। इसको ये पचा लेगा। पचाने के बाद फिर उसके बाद जो जो चीज ये नहीं पचाएगा उस चीज को ये क्या करेगा, उस चीज को ये अपनी सतह से बाहर निकाल देगा, यानी कि जो चीज नहीं पच पाएगी उसको शरीर से ये बाहर निकाल देगा। अब चित्र अगर आपको पेपर में बनाना हो तो जरा ध्यान से देखो क्या हुआ कि पहले वाले चित्र में आपको दिख रहा है अमीबा, इसने अपने दोनों पादाप फैला दिए, इसके अंदर ये जाने लगा, इसका एक ये केंद्रक था, जैसे ही ये भोजन का कण इसके अंदर पहुंचा, इसके अंदर ये पहुंच गया है। अब ये क्या करेगा, इसको पचाएगा और पचाने के बाद अब ये अपना शरीर जो है ना अलग करके बाहर निकल जाएगा। बोलो यहां तक सभी को क्लियर समझ में आ गई या नहीं? ठीक है बच्चों, वेरी गुड। और शरीर से बाहर निकालने की प्रक्रिया को हम बहिक्षेपण कहते हैं, और बहिक्षेपण और अंदर लेने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, अंतर्ग्रहण। ठीक है, पचाने की क्रिया को इसको हम लोग बोल देंगे कि भाई इसका जो कण होगा, ये जीव जो कण जाएगा, ठीक है, ये क्या करेगा, पचाने की क्रिया और पचा के जीव द्रव्य में मिलाने की क्रिया को हम स्वांगीकरण कहते हैं। ये सब हमने डिटेल में आपको पढ़ा रखा है। तो क्या हुआ कि पादाप कहते हैं, जब पादाप खाद्य रिक्तिका कण के साथ विलीन हो जाता है तो क्या करता है, ये खाद्य रिक्तिका बनाता है। खाद्य रिक्तिका का मतलब है कि हाँ ये विलीन हो गया और उसके बाद एक इसके अंदर एक स्पेस जैसा बनेगा, वो रिक्तिका में फैल जाएगा, फिर उसके बाद जीव द्रव्य में मिल जाएगा। ठीक, फिर उसके बाद खाद्य रिक्तिका के अंदर जटिल पदार्थ जो होते हैं वो सरल पदार्थों में टूट जाते हैं, और हम लोग भी तो वही करते हैं, जटिल पदार्थ खाते हैं और उसको सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं, तो ये भी वही कर रहा है। ठीक है, फिर उसके बाद क्या होगा, इन सरल पदार्थों को फिर कोशिका द्रव में विसरित कर दिया जाता है। जैसे हमने बताया था कि कोशिका द्रव में विसरित कर दिया जाएगा, जिस प्रक्रिया को हम स्वांगीकरण कहते हैं। शेष अवांछित सामग्री जो पचा नहीं पाएगा वो शरीर की सतह पर ले जाके बाहर फेंक दिया जाता है, और अमीबा अपने शरीर से अपचित खाद्य पदार्थों को निकालने के लिए कोशिका झिल्ली क्या कर देता है, तोड़ देता है और उसके बाद बाहर निकल जाएगा। बोलो यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं? ठीक है, मैं फिर आपको एक बार इंगेज कर रहा हूं कि this is a very fast one shot revision, right. आगे चलते हैं। अब इसके बाद यहां पे हमारे पास क्या है, अब हम लोग यहां पे आ गए, पोषण पूरा कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे कि भाई किस तरीके से पाचन होता है, राइट।
और ये पोषण वाले पार्ट में ही पढ़ना है आप लोगों को। तो सबसे पहला है, ये दोनों चित्रों के बारे में भी मैं डिस्कस करूंगा, सब कुछ बताऊंगा, लेकिन पहले बात करते हैं कि पाचन क्या होता है। देखो, हम लोग जो खाना खाते हैं वो बहुत जटिल पदार्थ होता है। अगर हम उस जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में तोड़ दें तो इस प्रक्रिया को कहते हैं पाचन। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि ये सेब का टुकड़ा है, खा गए, क्या होगा? ये सेब का टुकड़ा मेरे पेट में पहुंचेगा और मैं इसको क्या करूंगा, पचाऊंगा। पचा के फिर क्या करूंगा, इससे जितनी भी पाचन सामग्री है, जितना भी हमको लेना है वो ले लेंगे, ठीक, तो शरीर अपने हिसाब से ले लेगा। फिर क्या होगा, उसके बाद जो चीज़ हमको शरीर से बाहर निकालनी है वो हम शरीर से बाहर निकाल देंगे। हम्म तो बच्चों हम कह सकते हैं कि जटिल पोषक पदार्थों को, अब ये जटिल क्या होते हैं, जैसे ग्लूकोज बहुत जटिल पदार्थ है, ये क्या होता है, जल अपघटन द्वारा सरल पदार्थों में बदलने की प्रक्रिया को हम पाचन कहते हैं। जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में बदल देना, ये क्या कहलाएगा, पाचन। अब उसके बाद मानव में पाचन की क्रिया कैसे होती है। मनुष्य के पाचन तंत्र में एक लंबी आहार नलिका होती है। अब ये आहार नलिका कौन सी है, जरा इस चित्र को देखो। यहां से लेकर बच्चों यहां तक ये पूरी हमारी क्या है, आहार नलिका। ध्यान से मेरी बात को सुनिए, यहां से लेकर ये पूरी क्या है, आहार नलिका, यहां से यहां तक पूरा। अब इनके सबके बारे में हमको डीप, डीप जो है डीप में पढ़ना होगा, यानी मुख गुहा से लेकर नीचे गुदा द्वार तक पूरा आहार नली है, इसी में पूरा भोजन रहेगा। अब ऐसा नहीं है कि जैसे भोजन खाया, थाली में खा रहे, पेट के अंदर भी थाली है उसी में जाके इकट्ठा होगा, ऐसा नहीं होता है। पतली पतली पाइप में भोजन जो है वो भरा रहता है, समझ रहे हो, और उसी पाइप से ही भोजन का अवशोष, जो भी पोषक पदार्थ है उनका अवशोषण होता रहता है। ये सब हम डिटेल में अभी पढ़ेंगे एक एक। अब उसके बाद एक लंबी आहार नलिका होती है, और ये कितने मीटर की होती है, आठ से दस मीटर। भाई इसको लॉक कर लो, ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा कि कितने मीटर की लंबी नलिका होती है, तो आठ से दस मीटर की, और मुख से गुदा तक फैली होती है। गुदा मतलब हम बोल सकते हैं कि जो हमारी आंत होती है उसके बाद सबसे आखिरी पार्ट जहां से शरीर से गंदगी बाहर निकलेगी, मैल बाहर निकलेगा शरीर से, वो हमारा क्या है, वहां तक का पार्ट, गुदा तक, राइट। इसको हम आहार नलिका बोलते हैं। अब जिसमें पहला है हमारा कि मुख। अब हम पहले समझते हैं कि मुख में पाचन कैसे होता है, इसको जरा हम ऐसे समझते हैं। अब एक चीज समझना, सर ने कुछ खाया, खाने के बाद क्या होगा, अब सर इसको पहले तोड़ेंगे, छोटे छोटे टुकड़े करेंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि पूरा का पूरा एप्पल रखा और एक ही बार में एप्पल चला गया, जैसे सांप नहीं होता, मेंढक खा लिया तो मेंढक फूला फूला दिखाई दे रहा, वैसे पता चला यहाँ लटका हुआ है।
ये गाय भैंस इकट्ठा खाने की कोशिश करती है, इधर से लटका हुआ है नीचे से, ऐसा थोड़ी होता है। पहले दांत उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ेगा, ठीक है। तो अब उसको दांत ने क्या किया, छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा। अब क्या होता है, मुंह में जो हमारी जीभ होती है, फिर उसके आसपास लार ग्रंथियां होती हैं। लार ग्रंथियां जानते हो क्या होता है, ये कितने प्रकार की होती है आगे अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक। अब क्या होता है कि ये हमारे पास कुछ लार ग्रंथियां होती हैं। ये लार ग्रंथियां क्या करती हैं, लार को स्रावित करती हैं। लार को स्रा-, यही सारी चीजें सुन लो बस मेरे से और लिख के चले आना पेपर में, कुछ रटने की जरूरत नहीं है। क्या होता है, लार ग्रंथियां लार को स्रावित करती हैं। फिर उसके बाद जिससे जो हमारा, जो हमने भोजन खाया है वो क्या हो जाता है, वो थोड़ा सा पतला हो जाता है, यानी हम कह सकते हैं कि अब जो है अंदर जाने के लिए तैयार है। अब अंदर जाएगा, मुंह में पाचन जो भी होना था हो गया। अब कैसे होगा देखो, मुंह में दांत जो होते हैं वो छोटे-छोटे टुकड़ों में भोजन को तोड़ देते हैं। जीभ क्या करती है, लार की मदद से भोजन को अच्छी तरीके से मिला देती है। भोजन को कैसा बनाती है, लसलसा बनाती है, ठीक है। और यहां लार में उपस्थित जो एंजाइम होता है, कौन-कौन से एंजाइम होते हैं, एमाइलेज और टाइलिन। यहां पे लॉक कर लो, टाइलिन। ये टाइलिन एक प्रकार का एंजाइम है जो लार में मिलाया जाता है, है ना, लार में मिलाया जाता है। और उसके बाद ऑलरेडी लार में ही होता है, मिलाने की बात क्या कहें, ठीक है। तो ये लार में होता है और ये टाइलिन नामक एक एंजाइम होता है और ये क्या करता है, भोजन को, जो मंड या स्टार्च को क्या करता है, कणों को शर्करा में बदल देता है। शर्करा का मतलब सुक्रोज में चेंज करेगा इसको, ठीक है। तो मंड या स्टार्च क्या होता है, जैसे अगर मैं बात करूं, आपने देखा होगा कि, अ, चावल, ठीक है, चावल देखा है ना आपने, या गेहूं देखा होगा, राइट। तो उसमें क्या होता है कि जब आप चावल को भिगो दीजिए, उसके बाद देखिए उसको चिपचिपा जैसा कुछ निकलता है, वो सब क्या है, मंड है। या हम बात करें गेहूं है, उसके ऊपर आप गेहूं का, आ, जो ऊपर का छिलका होता है, ठीक है, उसको देखिए क्या है ये सब, मंड, राइट। इतना तो समझ में आ गया होगा बहुत अच्छे तरीके से सभी लोगों को, ठीक है। अब उसके बाद ओके महक दीक्षित जी देख लेंगे, बिल्कुल भी परेशान मत होइए, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग, बोल रही है बेटा तो देख लेते हैं यहाँ पे। अब ठीक डन। ऊपर तो यार सही सही लिखी है तब भी तुम लोग इतना परेशान हो, अगर नीचे यहाँ गलती से ओ छूट गया है तो काहे टेंशन ले रहे हो, बाकी सारा तो ऊपर सही लिखा है ना।
इतना तो इसीलिए तो मैंने वहां लिखा है ना, और बोल तो मुंह से एच टू ओ ही रहा हूं ना, ऐसा तो नहीं कि एच टू बोल रहा हूं, राइट। अब उसके बाद क्या हुआ कि मंड या, मंड या स्टार्च कणों को शर्करा में बदल देते हैं और इनका क्या करते हैं, पाचन करते हैं। ये कहलाता है हमारा क्या है, मुख में पाचन। बोलो यहां तक क्या आप लोगों को, सारे बच्चों को समझ में आ गया या नहीं? ठीक है। अब यार कुछ बच्चे ना, अब मुझे फिर बोलने का मन कर रहा है, जब मैंने सही क्वेश्चन ऊपर लिखी है, नीचे बैलेंस नहीं की है, तो बैलेंस नहीं की है ना नीचे वाली क्वेश्चन, वो तो सिर्फ समझाने के लिए किया ना, सही क्वेश्चन ऊपर लिखी है ना बच्चों, ठीक है। अभी तो टेंशन नहीं ले रहा, चलो आगे चलते हैं। ये इस तरीके से मुख में क्या हो जाता है, पाचन हो जाता है। आगे चलते हैं, अब हम बात करते हैं ग्रसिका। मैं फिर आपको बोल रहा हूं, ग्रसिका और ग्रहणी दो चीजों में लोग जो है पूरा कंफ्यूज हो जाते हैं। ध्यान से सुनिए, ऊपर का हिस्सा क्या कहलाता है, ग्रसिका कहलाता है। फिर उसके बाद ये जो हिस्सा यहां से यहां तक आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है, ग्रहणी होती है। और ये ग्रहणी जो होती है ना, जैसे सांप होता है ना, सांप, उसमें क्या होता है कि अगर मेंढक खाएगा धीरे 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 ऐसे ऐसे भोजन बढ़ता है। वैसे ही क्या होता है कि मान लीजिए हमने कुछ खाया, अब ऐसा थोड़ी होगा कि बिल्कुल पाइप जैसा होगा और जम से भोजन नीचे जाके गद से ऐसे गिरेगा, ऐसा नहीं होता। इसमें भोजन भी धीरे धीरे जाता है, धीरे धीरे जाता है। तो क्या होता है, ये भोजन को अमाशय के भीतर, अमाशय का मतलब हम बात कर सकते हैं कि पेट के अंदर क्या करती है, भेजने का काम करती है कि भाई हमको यहां से मिल गया, यहां से हमको क्या मिल गया, यहां से मान लीजिए हमको भोजन मिल गया, ठीक है, ध्यान से देखिए बच्चों, यहां से मान लीजिए हमने भोजन खाया, खाने के बाद ये भोजन जो है ना इस तरीके से नीचे आएगा, ये जो आपको नली मिलेगी ऐसे, फिर उसके बाद ये अमाशय के अंदर आएगा ऐसे, ठीक है, ये अमाशय के अंदर आएगा ऐसे, फिर उसके बाद ये सी के आकार की ऐसी एक स्ट्रक्चर बनी रहेगी, ठीक। तो ये जो ये अमाशय के अंदर भेजेगा भोजन को, तो ये यहां से लेकर जो यहां तक का ये वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ना, ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है हमारा ग्रसिका। क्या कहलाता है, ग्रसिका, ठीक। ये भोजन यानी अमाशय के भीतर धकेलने में सहायता करती है और ग्रसिका की पेशियों का क्रमवत फैलना एवं सिकुड़ना क्या कहलाता है, क्रमानुकुचन कहलाता है। ग्रसिका में किसी भी प्रकार का पाचन नहीं होता, इसमें केवल भोजन नीचे की तरफ पहुंचता है बच्चों, ठीक है। आ गई मेरी बात समझ में कि नहीं? ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बच्चों। अब हमारे पास अमाशय में पाचन, अमाशय में क्या होता है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। आपको अमाशय अगर यहां दिख रहा होगा तो ये देखो आपको अमाशय दिख रहा है ये, ठीक, यहां से यहां तक ये क्या है, अमाशय। इसमें भोजन आता है तो किस तरीके से उसका पाचन होता है, ये जे आकार की एक थैली नुमा क्या होती है, संरचना होती है, और भोजन के अमाशय में प्रवेश करने पर जठर ग्रंथियां उत्तेजित होकर क्या करती हैं, जठर रस का को स्रावित करती हैं। यानी जो इसके अमाशय में क्या होती है, जठर ग्रंथियां, और जठर ग्रंथियां क्या करती हैं? जठर रस को निकालती हैं। ध्यान से सुनते जाना। वो जठर रस में क्या क्या होता है? इसमें पहली बात तो पानी बहुत सारा होता है, इसमें HCl होता है, इसमें श्लेष्म होता है। श्लेष्म का मतलब समझ सकते हैं कि चिपचिपा जैसा पदार्थ, ठीक है, चिपचिपा पदार्थ जो खिसकाने का काम करेगा भोजन को, ठीक। उसके बाद पेप्सिन एंजाइम होते हैं, HCl होता है, पेप्सिन एंजाइम होता है, HCl, pepsin enzyme और जल और श्लेष्म, ये चार चीजें पाई जाती हैं जठर रस में। और ये क्वेश्चन कई बार पेपर में आया है कि पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है किसमें? जठर रस में। बात ध्यान से सुन लीजिए, HCl अम्ल पाया जाता है किसमें? जठर रस में, राइट। इसके बाद है वयस्क मनुष्य में रेनिन का अभाव होता है। जब जो है रेनिन नामक एक एंजाइम होता है जो छोटे बच्चों में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, और ये छोटे बच्चों में इसलिए पाया जाता है क्योंकि छोटे बच्चे क्या होते हैं, अपनी माँ का दूध पीते हैं, राइट। और अगर सोचिए, जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं गाय, ठीक है, गाय का दूध अगर जो पहली पहली बार होता है, it means कि गाय ने बच्चा दिया और आप उस दूध को अगर पी लोगे तो क्या होगा? हो सकता है आप पचा ना पाओ। कुछ लोगों को लूज मोशन हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि हम उसको पचा नहीं पाते। लेकिन छोटा बच्चा है ना, वो पचा लेगा, लेकिन बहुत अधिक मात्रा में नहीं। समझने की कोशिश करें तो रेनिन जो होता है वो कहाँ पाया जाता है? छोटे बच्चों में। और HCl अम्ल की उपस्थिति के कारण जो जठर रस होता है वो कैसा होता है? अम्लीय होता है। यानी अमाशय के अंदर HCl अम्ल पाया जाता है, इसलिए भोजन जब अंदर जाता है तो पच जाता है। क्लियर हुआ यहां तक सभी को समझ में आ गया? वेरी गुड बच्चों। अब उसके बाद क्या हुआ कि HCl जो है ना, निष्क्रिय पेप्सिनोजन को सक्रिय पेप्सिन में बदल देता है। अगर आपको ये सारी चीजें नहीं याद करनी है कोई बात नहीं, आप इतना भी लिख कर आ सकते हो। भोजन के साथ साथ जीवाणु एवं सूक्ष्म जीवों को मारता है। कौन मारता है? ये HCl। फिर क्या करता है? भोजन को सड़ने से रोकता है, क्योंकि आपने पढ़ रखा है कि जो अम्ल होते हैं ना वो संक्षारक का काम करते हैं, भोजन को सड़ने नहीं देंगे। क्योंकि अब सोचिए सिरका भी तो एक अम्ल है, आम को सड़ने देता है क्या? नहीं, क्योंकि उस करता क्या, जितने जीवाणु जितनी बैक्टीरिया उसको वो खत्म कर देता है। पानी को भी क्या कर देता है? खत्म कर देता है। बात समझ में आ रही? तो वो कहां से खराब हो जाएगा? समझिए एक बात को, ठीक। फिर उसके बाद क्या होता है, ये भोजन को सड़ने से रोकता है एवं भोजन के कठोर भागों को क्या कर देता है? घोल देता है, ठीक। अमाशय में भोजन कितने घंटे तक रुकता है? 3-4 घंटे तक रुकता है। और जो अधपचा भोजन होता है वो धीरे धीरे कहाँ जाता है? ग्रहणी में भेज दिया जाता है।
अब ग्रहणी के बाद फिर क्या होगा देखो, ठीक। अब पहली बात ग्रहणी समझ लो। ग्रहणी क्या होता है, यहां पे ये आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है हमारी ग्रहणी। ध्यान से मेरी बात को सुनना। ग्रहणी में क्या होता है, ये सी के आकार की एक संरचना होती है, ठीक। और उसके बाद ये ग्रहणी से यहां से पित्ताशय लगा होता है, और पित्ताशय क्या करता है, पित्त रस को यहां ग्रहणी में डालता है, जिससे जो भोजन पचता है वो पचने के बाद जो भोजन आ, नहीं पच पाया है वो ग्रहणी में आके क्या हो जाता है, पच जाता है, ठीक। ग्रहणी में आके पच जाता है। अब ग्रहणी से ही क्या होती है, हमारी छोटी आंत लगी होती है। छोटी आंत को हम क्षुद्रांत बोलते हैं, ठीक। अब क्या होता है, ये छोटी आंत भी क्या करेगी, भोजन को पचाएगी। उसके बाद छोटी आंत जो होती है, ये क्यों छोटी कही गई, ये बहुत लंबी होती है लेकिन फिर भी उसको छोटी कहा गया। छोटी आंत जो होती है वो बहुत कम, मतलब हम बोले कि ऐसी होती है, इसका ये जो हिस्सा होता है ना पाइप वाला, ये समझ सकते हो, इसका व्यास कम होता है, और जो बड़ी आंत होती है उसका व्यास ज्यादा होता है। जो आपको ये वाली, ये वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है ना, ये चीज आपको दिखाई दे रही है ना, ये इसकी बड़ी आंत है, और जो ये वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है ना, ये इसकी छोटी आंत है। छोटी आंत क्या होती है, बहुत कुंडलित होती है, और जो बड़ी आंत होती है वो कुंडलित नहीं होती, बस ऐसे एक बार में होगी, राइट। अब क्या हुआ, देखते जाना मेरे प्यारे बच्चों। अब क्या होगा, कुंडलित होती है कौन, छोटी आंत आहार नाल का सबसे बड़ा भाग है, और उसके बाद ये अधिक कुंडलित होती है। भोजन का पाचन मुख्यतः जो होता है ना, वो क्षुद्रांत के ग्रहणी भाग में होता है। मतलब ग्रहणी सोचो अगर ना हो हमारे शरीर में तो भोजन का पाचन नहीं हो पाएगा सही से, क्योंकि आपने सुना होगा कि जिनको स्टोन हो जाता है, है ना, या जिनको लीवर में कुछ प्रॉब्लम होती है, वो लोग भोजन को पचा नहीं पाते, क्योंकि पित्तरस बनता नहीं है, वो पित्तरस ग्रहणी में जाता नहीं है। तो बात समझ में आ गई होगी मेरे प्यारे बच्चों को। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं। सर आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन है कि आमाशय भोजन में कितने घंटे रुकता है? भाई क्वेश्चन का आंसर हमने ऑलरेडी स्लाइड में लिख रखा है कि आमाशय में भोजन तीन चार घंटे तक रुकता है और उसके बाद ऐसे करके बाहर ग्रहणी में भेज दिया जाता है। ठीक, आगे मेरी बात समझ। अब क्या होता है, इसके बाद इसको पित्त रस मिलता है। पित्त रस का काम क्या होता है, पित्त रस का काम क्या होता है, पित्त रस भोजन को पचाने में मदद करता है। कहां से मिलता है हमको पित्त रस? पित्ताशय से, राइट। आगे चलते हैं हम लोग इसको बात। अब बात करते हैं अग्नाशयी रस। अग्नाशयी रस कहां से मिलेगा हमको? अग्नाशय से। अग्नाशय कहां है? इसके पीछे देखो, ये वाले हिस्से को देखो, ये देखो यहां पे, ये हमारा अग्नाशय। बेटा कुछ छोड़ूंगा नहीं। ये क्या दिख रहा है? इसके पीछे लगा हुआ है, क्या है? अग्नाशय। अग्नाशय क्या करता है? ये भी कुछ रस देता है। इसका पीएच कितना होता है? यानी ये क्षारीय होता है।
जठर रस अम्लीय होता है, अग्नाशय रस क्षारीय होता है, ठीक। इसमें इतना परसेंट तक पानी होता है और शेष जो होते हैं पाचक एंजाइम होते हैं। कौन कौन से एंजाइम होते हैं? ट्रिप्सिन होता है और काइमोट्रिप्सिन होता है। कार्बोहाइड्रेट को पचाने के लिए कौन होता है? अग्नाशयी रस में अग्नाशयी एमाइलेज एंजाइम को, एमाइलेज एंजाइम होता है और स्टार्च को किसमें बदल देता है? माल्टोज में बदल देता है। इसके बाद वसा को पचाने के लिए और एंजाइम होते हैं जैसे लाइपेज। ये क्या करता है? ये वसा को पचाने में मदद करता है, है ना। उसके बाद ये क्या है? स्टेएप्सिन इमल्सीकृत वसा का पाचन करता है। इमल्सीकृत मतलब जो छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगी, राइट। इमल्सन तो जानते हो ना, जैसे फेना बनता है। इसके बाद फिर है न्यूक्ली न्यूक्लिक, हाँ एज सॉरी एजेज, राइट। ये क्या करता है? न्यूक्लिक अम्लों का पाचन करता है। न्यूक्लिक अम्ल का क्या होते हैं ये सब आपको ट्वेल्थ में जाकर डेट में पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। ये कभी कभी पूछ लिया जाता है। बेस, बेसिकली ये फर्स्ट और सेकंड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए भाई आगे चलते हैं। अब आगे चलते हैं बच्चों, बड़ी आंत के बारे में बात करते हैं। बड़ी आंत क्या होती है? ज्यादा चौड़ी होती है, मतलब इसका साइज ज्यादा चौड़ा होता है, ठीक। और ये लंबी बहुत कम होती है। जो भोजन अमाशय में नहीं पचेगा वो ग्रहणी में जाएगा, जो ग्रहणी में नहीं पचेगा वो छोटी आंत में जाएगा, और जो छोटी आंत में नहीं पचेगा, जो छोटी आंत में नहीं पचेगा वो कहां जाएगा? जो छोटी आंत में नहीं पचेगा वो कहां जाएगा? वो हमारा जाएगा कहां पे? बड़ी आंत में, ठीक है। सर इसको डाल दीजिए इधर से। वो कहां जाएगा? बड़ी आंत में जाएगा। तो यहां तक समझ में आ गया होगा। उसके बाद फिर क्या होगा कि जहां पे क्या होते हैं, दीर्घ रोम होते हैं। बड़ी आंत में इस तरीके से दीर्घ रोम होते हैं। दीर्घ रोम का मतलब उंगली के आकार के ऐसे छोटे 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 रोम निकले होते हैं। उंगली आकार कहा है हमने, बहुत ध्यान से सुनिए, उंगली आकृति कहूं, जैसा उंगली होती है ना ऐसे आकृति, आकार इनसे छोटा होता है, बहुत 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 छोटा, वो निकले होते हैं। वो क्या करते हैं, पानी को पूरा सोख लेते हैं और सोख के कहाँ भेज देते हैं, पानी वाला जो बॉडी में स्टोर करने के लिए जो मूत्राशय है उसमें भेज देते हैं, ठीक। और सूखा सूखा जो मतलब हल्का जो पानी नहीं सोख पाते वो पा, वो जाता है गुदा में इकट्ठा हो जाता है, फिर उसके बाद बाहर निकल जाएगा गुदा द्वार से, ठीक। आगे मेरी बात समझ। अब उसके बाद क्या होगा, जो शेष पदार्थ होगा गुदा द्वार द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाएगा। बेसिकली हमने इस चीज में ये पढ़ा, यार देखो हमने सोचा था कि हम डेढ़ घंटे में पूरा चैप्टर खत्म कर देंगे, पर मुश्किल है कि हो पाए, ठीक है, क्योंकि हमें नहीं लगता कि ये खत्म हम कर पाएंगे। डीप में डिस्कस करते हैं तो टाइम लगता है, ठीक। बट कोई बात नहीं, जो चीज़ रह जाएगी तो हम फिर से इसको रिवाइज कर देंगे, ठीक। तो बात समझ में आ गई है कि ये हमारा क्या है, गुदाद्वार, और उससे क्या होगा, बहिक्षेपण, यानी कि शरीर की क्रिया, शरीर से मल को बाहर निकालना, ये बहिक्षेपण कहलाएगा, ठीक है। आगे मेरी बात समझ में, अब आगे चलते हैं। इतना सब चीज़ तो हम पढ़ चुके, अब हम पढ़ते हैं कि दांत क्या होता है, ठीक है। अब हम लोग दांतों के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन पहले मैं पानी ले लेते हैं, फिर उसके बाद आगे। सर जी म्यूकस क्या होता है? बेटा म्यूकस ही श्लेष्म कहलाता है हिंदी में, जो क्या करता है, आ, भोजन को जो है ना लसलसा भी बनाए रहता है, और आमाशय में जो एच सी एल अम्ल होता है वो उससे हमारा आमाशय जो है मतलब हमको एसिडिटी ना फील हो, उससे भी बचाता है वो। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बच्चों। अब हम लोग दांतों के बारे में पढ़ते हैं। दांत क्या होते हैं बेसिकली, कहाँ पाए जाते हैं? मुख में, यानी जबड़े में छोटे छोटे सफेद रंग की संरचनाएं होती हैं, जो कहाँ किस में पाए जाते हैं? कशेरुक प्राणियों में पाए जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद जैसे दांत जो होते हैं वो भोजन को चीरने, चबाने आदि के काम में लाते हैं हम लोग। कुछ कुछ हमारे पशु होते हैं, जैसे विशेषतः मांस बच्ची, शिकार करने के लिए और रक्षा करने के लिए भी दांत का उपयोग करते हैं। बच्चों दांत का उपयोग कौन करते हैं? जैसे हम अगर हाथी को देखें, खाने के दांत और दिखाने के दांत और, तो ऐसे कुछ और भी होते हैं जो केवल दिखाते हैं। जैसे कुछ आपने देखा होगा सुअर, क्यों सर सही कह रहे हैं ना, सुअर के पास भी, सुअर में भी ऐसे दांत जो है वो आगे निकले होते हैं। तो उसमें क्या होता है कि आ, बड़ैल कहते हैं उसको, है ना सर, बड़ैल। तो बड़ैल जो है ना इस तरीके से होते हैं कि बड़ैल के दांत भी होते हैं इस तरीके से, उनके भी केवल खोदने के लिए ही काम करते हैं बस, है ना। तो इनका जो ना, निर्माण होता है वो क्या होता है, कठोर तालु। अब पेपर में क्वेश्चन आ गया कि क्या दांत हड्डी से बने होते हैं? नहीं, कठोर तालु से बने होते हैं, हड्डी से ज़्यादा ही मजबूत होते हैं, ठीक। फिर इसके बाद इसका अगर अध्ययन करें तो ओडोंटोलॉजी कहते हैं। दांत अगर मैं बात करूं तो कई प्रकार के होते हैं। विशेषताएं दांत में क्या होती है, प्रकार तो बाद में पढ़ेंगे। पहली विशेषता दांत की गर्तदंती, जो दांत क्या होते हैं, हड्डियों के खांचों में धंसे होते हैं। फिर विषमदंती, मानव में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं, इसलिए मानव क्या होता है, विषमदंती। विषमदंती का मतलब अगर किसी के पास कई प्रकार के दांत पाए गए तो हम बोलेंगे कि वो विषमदंती। द्विबार दंती मतलब एक बार दांत निकला फिर उसके बाद दांत फिर निकलते हैं, गिरने के बाद भी, कहते हैं ना दूध के दांत गिर जाएंगे फिर दांत निकलेंगे। इसका मतलब मानव में अग्र चवर्णक दांतों को छोड़कर सभी दांत दो बार निकलते हैं।
इसके बाद हमारे दांत में कितने प्रकार होते हैं? चार प्रकार होते हैं। पहला दांत का प्रकार कौन है? कृंतक। फिर दूसरा दांत का प्रकार कौन है? रदनक। ये कौन है? अग्रचवर्णक। ये कौन है? चवर्णक। ये होते हैं हमारे दांत के चार प्रकार होते हैं। ठीक, ये चार प्रकार के दांत होते हैं। कृंतक क्या करते हैं? कृंतक का काम क्या है? कृंतक का काम है ये सबसे आगे के दांत होते हैं जो कुतरने और काटने का काम करते हैं। छह माह की आयु में ये निकलते हैं, कुतरने और काटने का काम करेंगे। फिर रदनक निकलना शुरू करेंगे। इनका काम क्या होता है? भोजन को चीरने और फाड़ने का होता है। ये संख्या में कितने होते हैं वो बाद में हम बात करेंगे। फिर अग्र चवर्णक की बात करें तो ये चबाने का काम करते हैं। फिर चवर्णक की बात करें तो ये भी चबाने का काम करते हैं। अग्र चवर्णक क्या होते हैं, चवर्णक क्या होते हैं, सब अभी मैं आपको बताऊंगा। ठीक, अब देखो बच्चों, एक बच्चे का क्वेश्चन है, छोटे से आंख फैला के खड़ा है कि मेरे कितने दांत होते हैं। तो बच्चों इसका मतलब दूध के दांत कितने होते हैं, है ना, दूध के दांत कितने होते हैं। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो कितने दांत होते हैं दूध के? बीस दांत होते हैं टोटल। दूध के कितने दांत होते हैं टोटल? बीस दांत होते हैं बच्चों। इसके बाद हम बात करते हैं कि मनुष्य में दांत का सूत्र क्या होता है। भाई ये पेपर में जरूर आएगा, इसलिए पढ़ लेना। दांत का सूत्र देखो कैसे लिखा जाएगा, मैं आपको बताता हूं, ठीक है। बहुत अच्छे से सुनना, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। देखो एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, I C P M Modi, right. इसको हम दो बार लिखेंगे ऐसे, I C P M Modi, बराबर का चिन्ह लगाएंगे, ठीक। उसके बाद हम यहां बराबर लिखेंगे, फिर लिखेंगे 21, बहुत ध्यान से सुन लो। फिर क्या लिखेंगे 21, और आ, मैं इसको फिर से एक मिनट लिखूंगा, एक मिनट रुकिएगा। आई सी पी एम मोदी इक्कीस तेईस होता है, ठीक है, बताता हूं इसको एक मिनट, ठीक है। आई सी पी एम मोदी। इसके बाद हमें लिखना है कि भाई कितने कितने होते हैं, 21 और 23, ठीक। अब ध्यान से मेरी बात को सुनना, आई सी पी एम और मोदी, ठीक है। एम का मतलब क्या हो गया? मोलर, मोलर इसका मतलब होता है चवर्णक। कितने चवर्णक होते हैं? एक उसमें दो तीन जोड़ी चवर्णक होते हैं। पीएम की बात करें तो अग्र चवर्णक, अग्र चवर्णक, है ना। यानी अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि अग्र चवर्णक कितने होते हैं, इसको अंग्रेजी में कहते हैं प्रीमोलर। क्या कहते हैं बच्चों इसको अंग्रेजी में? प्रीमोलर कहते हैं। अगर मैं सी की बात करूं, कैनाइन इनको कहते हैं, और इसकी बात करूं तो यह होता है हमारा इंसीजर, ठीक। ये किसका काम करता है? ये ये कृंतक है, कुतरने का काम करेगा, कृंतक।
कृंतक। उसके बाद सी वाले की अगर मैं बात करूं तो इसको बोलते हैं रदनक, ठीक है। ये कृंतक कितने होते हैं? दो जोड़ी। ये कितने होते हैं? एक जोड़ी। चीरने फाड़ने का काम करेंगे ये सारे। बोलो यहां तक समझ में आ गई मेरी बात? काफी अच्छी तरीके से आगे होगी। अब उसके बाद आई सी पी एम मोदी आप लिख सकते हो इक्कीस बज के तेईस, ऐसे कर सकते हो। और ये एक जबड़े में इतना होता है, ठीक है, ये एक जबड़े में इतना होता है। तो इसके फॉर्मूले को कई तरीके से लिखा जा सकता है, आप जैसे लिख लें वैसे सही है। देखो ठीक है, मैं जैसे लिख देता हूं वैसे भी आप लिख सकते हो। कितने जबड़े होते हैं? टोटल दो जबड़े होते हैं। इसका मतलब कितना हो जाएगा, अगर मैं इक्कीस तेईस इसकी बात करूं तो टोटल यहां से देखो दो जोड़ी की बात कर रहा था ना, दो जबड़े होते हैं हमारे, तो यहां से हमारे पास हो जाएगा सोलह, फिर उसके बाद कितना हो जाएगा गुणे में दो, यहां से देखो आठ आएगा, इनको जोड़ना होता है आपस में, दिमाग और कहीं ना लगाना, गणितज्ञ मत बनना, ठीक है। तो ये कितना हो गया सोलह गुणे दो, फिर इसके बाद टोटल लिख देना कितना हो जाएगा बत्तीस, ऐसे भी लिख सकते हो पेपर, ठीक है बच्चों। यहां तक समझ में आ गया आप लोगों को, कोई दिक्कत हो कोई परेशानी? चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक। अगर मैं शिशु दांत सूत्र का बात करूं तो बस इतना यहां पे लिखना है, उनके पास कितने टोटल दांत होते हैं बीस, ये पूछा कम जाता है, इसको छोड़ देते हैं, ठीक। आगे चलते हैं बालक हम लोग, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि लीवर क्या होता है, यानी यकृत क्या होता है। फुल रिवीजन चल रहा है आज के सेशन में, सर उसको खोलिएगा एक बार। और मैं ना देख रहा हूं कि आप लोगों ने अभी तक जो है वीडियो को लाइक नहीं किया है, और ये बहुत गलत बात है। देखते हैं कितने लोग अभी तक हमारे साथ जुड़ चुके हैं सेशन में। हटाइए ना, मिनिमाइज कर दीजिएगा, ठीक है। अभी बहुत कम लोग ही मैं देख पा रहा हूं, कितने छत्तीस सौ ग्यारह लोग अभी थे, जिसमें से सिर्फ पाँच सौ लोगों ने मतलब सेशन को लाइक किया और उसके बाद सेशन को किसी ने लाइक नहीं किया, गलत बात है। अब बात करते हैं लीवर की, है ना। अब बहुत सारे बच्चे पूछेंगे यार ये लीवर होता कहां पे है, आपको ये दिखाई दे रहा ना, ये देखो ये क्या है लीवर, ठीक। अब उसके बाद ये शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग ही नहीं, सबसे बड़ी ग्रंथि भी है। तो यहां से क्वेश्चन आएगा कि सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है शरीर की, वो आपको लिखना है कौन सी, लीवर। और सबसे बड़ा अंग अगर आपसे पूछा जाता है, मेरी बात फिर से सुनिएगा, अगर सबसे बड़ा अंग पूछा जाता है तो त्वचा, लेकिन त्वचा बाहरी अंग है और आंतरिक अंग की बात करूं तो लीवर यानी कि यकृत।
ये 12 से 22 सेंटीमीटर तक क्या होता है, लंबा होता है। और इसका वजन जो होता है ना वो 1.5 किलोग्राम होता है। ये उदर गुहा में कहां स्थित होता है, दाहिनी तरफ, इत्थे होता है, दाहिनी तरफ, राइट। किधर होता है, दाहिनी तरफ होता है। अब उसके बाद ये डायफ्राम के नीचे होता है। अब ये डायफ्राम क्या होता है, ये तो दिमाग खराब हो जाएगा डायफ्राम। सुनो बच्चों, इसके ऊपर क्या होता है, डायाफ्राम होता है। ये डायाफ्राम कहाँ होता है, जो हमारे फेफड़े होते हैं ना, उसके नीचे डायाफ्राम होता है। उसके नीचे क्या होता है, डायाफ्राम, जो क्या करता है कि जैसे कुछ महिलाएं होती हैं जब वो प्रेग्नेंट होती हैं तो उस समय के आ, केस में ये डायाफ्राम जो ना ऊपर जाता है, और जब आप सांस लेते हो तब भी ये ऊपर और नीचे होता है डायाफ्राम, राइट। तो ये उसके जस्ट नीचे होता है हमारा। फिर उसके बाद क्या होता है, ये उदर गुहा में दाहिनी ओर स्थित होता है और डायाफ्राम के क्या होता है, नीचे और अमाशय के ऊपर होता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को जब किसी का एक्सीडेंट होता है और तुरंत से उनकी डेथ हो जाती है, अगर पेट में चोट लगी तो डायाफ्राम ही डैमेज हो जाता है, और अगर डायाफ्राम एक बार डैमेज हुआ ना तो कोई बच नहीं पाएगा फिर। तो ये हमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, पित्ताशय होता है। इसमें पित्ताशय होता है, मतलब जो ये लीवर दिख रहा है इसके अंदर यहां पर पित्ताशय होता है। और पित्ताशय क्या करता है, पित्त रस बनाता है। और पित्त रस तो हम लोग पहले भी देख के आए हैं कि पित्त रस क्या होता है। अगर एग्जाम में डायग्राम बनाने को आ जाए तो जैसे सर ने अभी आपके सामने इस पिक्चर को बना के रखा है, बिल्कुल ऐसे ही इस पिक्चर को बना के आना है। यह है यकृत का चित्र, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। अब बात करते हैं कि पित्ताशय क्या होता है। यह नीले रंग की लगभग 8 सेंटीमीटर लंबी और 4 सेंटीमीटर क्या होती है, चौड़ी एक अंडाकार थैलीनुमा संरचना होती है। और ये यकृत के कहां होती है, नीचे। यहां पे आपको ग्रीन कलर दिख रहा है, बट इसका सही कलर होता है नीला, हरा कलर नहीं होता। ये यकृत से निकले पित्तरस को क्या करता है, संचित करता है। अगर पेपर में क्वेश्चन आएगा कि पित्तरस को कौन संचित करता है, तो कौन करता है, यकृत करता है। और उससे जल को क्या करता है, सोख कर उसे गाढ़ा बनाता है। पानी को सोख लेता है कौन, यकृत, और उसको क्या करते कर देगा, गाढ़ा भी बनाएगा इसको। ये यकृत से निकले पित्त रस का संचय करता है और पानी को सोख लेगा। कौन सोखेगा, लीवर नहीं सोखेगा पानी, लीवर तो बनाएगा। पित्त रस रहेगा, पित्त रस में पानी रहेगा और पित्ताशय उसको सोख लेगा और जब जरूरत पड़ेगी तो ग्रहणी में भेज देगा। ठीक, कंफ्यूज मत होना, इतनी बात समझ में आ गई। अब उसके बाद करते हैं कि भाई यकृत के काम क्या होते हैं, जो कि पेपर में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। यकृत का पहला काम है पित्त रस को बनाना। इसका कलर कैसा होता है, गाढ़ा हरा और पीला भूरा रंग। पित्त रस ठीक, उसके बाद ये वसा को क्या करता है, इमल्सीकृत करता है, यानी उसको छोटे छोटे पार्ट में तोड़ने के बाद टूट जाता है ये भोजन, और उसको गोल गोल घुमा के बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में करके इमल्सीकृत कर देगा, ताकि आगे उसका पाचन अच्छे से हो जाए। जैसे कपड़े धुलते हो फेना बनता है, वैसे ही ये भोजन की क्या करेगा, लुगदी की अम्लता को समाप्त कर देता है, यानी भोजन की जो लुगदी होती है उसको हम काइम बोलते हैं। ये काइम की अम्लता को समाप्त करके उसे क्या करता है, क्षारीय बनाता है, क्योंकि पित्त रस क्षारीय होता है। अब क्या करता है, आंत की क्रमानुकुचन गति को बढ़ाता है। पित्त रस जो होता है वो क्या करेगा, आंत की क्रम, क्रमानुकुचन गति को बढ़ाएगा, यानी कि क्रमानुकुचन गति क्या होती है, धीरे धीरे से भोजन का खिसकना, क्रमानुकुचन गति। पित्त लवण कोलेस्ट्रॉल को घुलनशील बनाए रखता है, ठीक है, और इसमें कोई एंजाइम नहीं पाया जाता, पित्त रस में कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता, ये भोजन को पचाने में मदद करता है। सारे बोर्ड के बच्चों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए सेशन को मिस नहीं करना। अब बात करते हैं हिपैरिन क्या होता है। जो हमारा यकृत होता है ना, वो हिपैरिन नामक एक क्या करता है, एंजाइम को बनाता है, ठीक। ये हिपैरिन बनाएगा, ये क्या होता है, प्रतिस्कंदक होता है। बहुत अच्छे से सुनना, जो रिधुन रुधिर वाहिनियों में रक्त को जमने से रोकता है। ये रक्त यानी ब्लड को जमने नहीं देगा। नहीं सोचिए, इतनी ठंड पड़ती है, पता चला कि रक्त वाहिनियां जो हमारी नसें हैं उनके अंदर ब्लड जम गया तो क्या हो जाएगा, अगर रक्त जम गया ना तो हार्ट अटैक आएगा सीधे, और सीधे इंसान की मृत्यु हो जाएगी। समझ गए? तो वो जमने नहीं देता हिपैरिन नामक। और ये और भी काम करता है, ये फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन का भी निर्माण करता है। मतलब शरीर में अगर यकृत नहीं है तो समझ लो काम नहीं हो पाएगा कुछ भी। ये फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन का भी निर्माण करता है, जो चोट लगने के बाद रक्त का थक्का जमाते हैं। जैसे किसी को चोट लग गई, रक्त का थक्का बना दिया कि अब रक्त बाहर ना निकले, एक उसको जमाने का काम करेगा, नहीं तो सारा शरीर का रक्त नहीं बह जाएगा। समझ गए? तो ये रक्त का थक्का बनाने का काम करता है। बोलो यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं? चलिए बहुत बढ़िया, यहां तक सारे बच्चों को समझ में आ गया कि यकृत क्या होता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, हम लोग कुछ बहुविकल्पी क्वेश्चन कर लेते हैं, कुछ हम लोग बहुविकल्पी क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना, जल्दी जल्दी से। लेकिन इतनी बात समझ में आ गई, हमने जितना आपको पढ़ाया, पांच हम छोटी छोटी पोल करेंगे, देखते हैं अब कितना आप पानी में हैं। तब तक सर जी पानी पी लेते हैं और देखते हैं भाई कितना पानी में आप हैं।
दे दिया जाए पोल। चलिए भाई जल्दी से देखते हैं कौन कितने पानी में है। बालको तैयार हो? मेंढक पूछ रहा है मेरा, जल्दी बताना एक बार, तैयार हो बालको? जल्दी से। क्या बात है, बहुत बढ़िया, great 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 great. Sir यकृत में सेल डिवीजन बहुत जल्दी होता है ना, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, यस। बालको तैयार हो ना? चले हम लोग। ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन और इसका आंसर देना है आप सभी को कि क्या होना चाहिए। देखते हैं बच्चे कैसे आंसर करते हैं। क्वेश्चन है हमारे सामने कि निम्न में से कौन सी विधि सही प्रकार से स्वपोषण की विधि है? जल्दी से बताना एक बार, इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा? जल्दी से जल्दी से बताना एक बार कि अपने हाथों में भोजन को पकाना और खाना, हरे पौधे जो आपको दिखाई दे रहे हैं में प्रकाश का संश्लेषण करना, अमर बेल यानी कि परजीवी, अ, अमर जेल का परजीवी पोषण, या फिर उसके बाद उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी बताना एक बार, कौन सी विधि इसमें से प्रकाश संश्लेषण की विधि है? वेरी गुड, मैं देख पा रहा हूं कि लगभग 60% जो बच्चे हैं उन्होंने बोला है कि सर इसका भी उत्तर जो है वो एकदम सही है। अच्छा ठीक है, बी उत्तर मेरे प्यारे बच्चे बोल रहे हैं, देखते हैं सही है कि नहीं, देखते हैं बच्चे क्या कह रहे हैं, एक बार देख लेते हैं, हम भी चेक कर लेते हैं। हाँ तो, सत्तर परसेंट लोगों ने कहा है कि बी उत्तर सही है। वेरी गुड। दूसरे क्वेश्चन के लिए बिल्कुल आप लोग तैयार रहे, जल्दी से दूसरे क्वेश्चन के लिए भी तैयार रहें। इस पोल को हटा दीजिए, इस पोल को डिलीट कर दीजिए यहां से, अभी दूसरा क्रिएट कर दीजिएगा। अब दूसरा क्वेश्चन हम देने जा रहे हैं बच्चों, देखते हैं कि आप इसका आंसर कर पाएंगे। देखो भाई ध्यान से सुनना मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान से सुनना। अपने हाथों से भोजन को पकाना ये और खाना, ये तो भाई मानव हुआ ना। फिर उसके बाद भो, हरे भोजन, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण, ये हमारा बी ऑप्शन करेक्ट है। अमर बेल का परजीवी पोषण नहीं, ये तो अमर बेल क्या हो करती है, ये परजीवी पोषण है ना, चिपकी रहती है पेड़ पे, और ऐसा बिल्कुल भी नहीं। चलिए भाई आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखा जैसे ही पोल हुई बच्चों की संख्या ऑटोमेटिक क्या हो गई, बढ़ गई। ज्वाइन सब करते हैं, रुकते नहीं है, है ना। प्रत्येक जबड़े में अग्रचर्वणकों की संख्या कितनी होती है, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। प्रत्येक जबड़े में अग्रचर्वणकों की संख्या कितनी होती है, एक जोड़ी, दो जोड़ी, तीन जोड़ी या फिर चार जोड़ी। जल्दी से आंसर कीजिए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा।
जल्दी से बताना सर, एबीसीडी दीजिएगा ऑप्शन। अग्रचवर्णक को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? प्रीमोलर। कैसे याद रखना है? आई सी पी और उसके बाद एम मोदी, ऐसे याद करना है। और उसके बाद फिर क्या करना है? दो एक दो तीन, है ना। हमसे कौन पूछा है? अग्रचवर्णक। जल्दी से आंसर कर दो सारे बच्चे। ओहो क्या बात है, अग्रचवर्णकों की संख्या पूछी गई थी, कितना होगा? ये दो जोड़ी। कितने परसेंट बच्चे कह रहे हैं? 69% बच्चों ने कहा है कि सर इसका सही उत्तर जो होगा वो दो जोड़ी होगा। अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हैं आप लोग? जल्दी बताना एक बार, अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हैं? ये जो पोल क्रिएट होती है ये उसको हटाए बिना नहीं हो सकती, दूसरी नहीं हो सकती। ओके जल्दी से कर दीजिएगा। इतनी बात समझ में आ गई, प्रत्येक जबड़े में अग्रचवर्णकों की संख्या इतनी हो गई। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया में मुक्त ऑक्सीजन स्रोत होता है, किसका होता है? CO2 का, जल का, ग्लूकोज का या फिर एटीपी का? जल्दी से बताना कि प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया में मुक्त ऑक्सीजन स्रोत होता है कार्बन डाइऑक्साइड का, जल का, ग्लूकोज का या फिर एटीपी का। जल्दी बताना सही उत्तर क्या होगा। वेरी गुड, अभी तक तो जो है मैं देख पा रहा हूं कि 73% बच्चों का आंसर सही है। 117 वोट हुई है अभी सर, और वोट हो जाने दीजिएगा। 188 वोट हो चुकी हैं, जल्दी जल्दी से आंसर कीजिए। 250 वोट हो चुका है। Very good very good very good, okay बहुत बढ़िया। वोट में आंसर कीजिए, देखते हैं किसका सही है। ग्रेट, अभी तक 400 वोट हो चुका है, जल्दी से आंसर करें आप लोग। प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में मुक्त ऑक्सीजन का स्रोत, बच्चों अभी अभी हमने आपको बताया था कि कार्बन डाइऑक्साइड और वो जल के साथ अभिक्रिया करेगा और उसके बाद इससे ग्लूकोज बनेगा C six H twelve O six और उसके बाद फिर उसके बाद इसमें जल और बनेगा और ऑक्सीजन भी बनेगा। लेकिन हमने आपको बताया था कि ये जल जो है ना वो ही ऑक्सीजन देगा, इसका मतलब सही उत्तर जो है वो बी होगा। बच्चे बी बोल रहे हैं तो सर कैसे गलत हो सकते हैं, बिल्कुल बी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आप बिल्कुल तैयार रहें जल्दी से, ठीक है? रेडी है ना आप लोग? जल्दी से बताना एक बार। ग्रेट ग्रेट ग्रेट, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
ओके, अगले क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में O2 gas के रूप में मुक्त, O2 gas के रूप में मुक्त होकर किस संरचना से बाहर निकलती है? O2 gas कहां से बाहर निकलती है? रंध्र से, वातरंध्र से, बाह्य त्वचा से या फिर वलकुट से? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में O2 gas के रूप में मुक्त होकर किस रूप, किस संरचना से बाहर निकलेगी? जल्दी बताना एक बार, जल्दी बताना एक बार, जल्दी से आंसर दीजिए बच्चों, जल्दी से। वेरी गुड, शुभम यादव का आंसर सबसे तेज। Great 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 great, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो हमारी O2 gas होती है, O2 gas के रूप में मुक्त होकर किस संरचना से बाहर निकलती है, कहां से बाहर निकलती है? ये बच्चों निकलती है हमारी वात रंध्र से। अगर ऑप्शन में रंध्र नहीं होता, फिर से सुनिएगा, अगर ऑप्शन में वात रंध्र नहीं होता तो आप रंध्र लगाते। फिर से सुनना, अगर ऑप्शन में रंध्र नहीं, वात रंध्र नहीं होता तो आप रंध्र लगाते। अगर दोनों ऑप्शन है तो हम वात रंध्र ही लगाएंगे, ठीक है। अगर दोनों ऑप्शन है तो हम लोग वात रंध्र ही लगाएंगे, ठीक, क्योंकि वात का मतलब है वायु। डन, यहां तक समझ में आ गया, कंफ्यूज मत होना आप लोग। चलिए एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पांच है कि प्रकाश, पादपों में प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन का निर्माण किसमें होता है? जल्दी से बताइए किसमें होता है, जल्दी से बताना। जड़ में, तने में या पत्ती में या फिर फूल में? भोजन का निर्माण किसमें होता है? जड़ में, जड़ में होता है, तने में होता है, पत्ती में होता है या फिर फूल में होता है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, तेज आंसर आ रहा है आप लोगों का। जल्दी जल्दी से यार पोल पे क्लिक करो ना। बहुत बढ़िया, प्रकाश संश्लेषण कहां होता है? पत्ती पे होता है, यानी कहां होता है? पत्ती में होता है। इस तरीके से हम लोगों ने यहां पे इस वाले क्वेश्चन को भी कर लिया। एक और क्वेश्चन है कि आहार नली में पेशीय संकुचन को क्या कहते हैं? आहार नली में पेशीय संकुचन को क्या कहते हैं? पाचन कहते हैं, क्रमानुकुचन कहते हैं, परिसंचरण कहते हैं या फिर अवशोषण कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग इसको? जल्दी से बताना।
जल्दी से प्लीज, जल्दी से बताना एक बार। वेरी गुड। आहार नली में पेशी संकुचन को हम क्या कहते हैं? पोल आ चुका है, जल्दी से आंसर करें। क्या होता कहते हैं हम लोग? क्रमानुकुचन कहते हैं। क्या कहलाता है बच्चों? ये हमारा क्रमानुकुचन कहलाता है, है ना। पेशी संकुचन को क्या कहते हैं हम लोग? क्रमानुकुचन कहते हैं। एक और क्वेश्चन है हमारे पास, जल्दी से आप लोग आंसर करें इसका, जल्दी से आंसर करें इसका, जल्दी से। नीचे से क्लोज कर दीजिए, नीचे से, नीचे से, यहां से कीजिए। अच्छा, उसको एंड करेंगे ना, ओके। तो आहार नाल में पेशी संकुचन को क्या कहते हैं? हो चुका है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? दो जोड़ी, तीन जोड़ी, पांच जोड़ी या फिर चार जोड़ी? कौन सा उत्तर सही होगा? जल्दी से बताइए कि क्या होगा इसका सही उत्तर। मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? दो जोड़ी होती है, चार जोड़ी होती है, तीन जोड़ी होती है, कितने जोड़ी होती है? अभी दो जोड़ी कोई कह रहा है, कोई तीन जोड़ी कह रहा है। इक्यावन परसेंट बच्चों का ही आंसर अभी तक सही आया है, तिरपन हो गया है अभी। अलग अलग आंसर आ रहे हैं सभी के। देखो भाई, मनुष्य में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। इन तीनों के नाम है कर्ण पूर्व, अधोहनु और अधोजिह्वा। तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। तो सही उत्तर जो होगा इसका क्या होगा? सी। सही उत्तर कौन सा मैच करेगा इसका? सी मैच करेगा। बच्चों अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि देखिए, मैं तो बच्चों पूरे प्लान के साथ आया था कि आने वाले जितने भी और टॉपिक हैं मैं सारे टॉपिक को करूंगा, ठीक है। लेकिन अभी हम मैं देख रहा हूं कि जो श्वसन का पार्ट है वो रह गया, परिवहन रह गया, बहुत सारी और चीज़ें जो है वो रह गई हैं, ठीक है। आप लोग ऐसा मत बोलना कि सर जो है वन शॉट करने के लिए आप बोले थे, क्योंकि हमने आपको डेढ़ घंटे ज़रूर दिए हैं, लेकिन पूरा जो है ना चैप्टर डेढ़ घंटे में पूरा नहीं हो पाया। मेरी बात फिर से सुनिएगा, डेढ़ घंटे में पूरा चैप्टर हम लोग पूरा नहीं कर पाए, लेकिन ये चैप्टर हम लोग ऑलरेडी पहले से भी पढ़ चुके हैं और जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूं कि किस तरीके से जो है हमने बहुत सारी और चीज़ें की थी, बहुत सारा सेशन लेके आए थे, आप देख सकते हो पूरा लाइन टू लाइन क्रिएट करके।
तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, हमने पहले भी पढ़ा रखा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और आप वास्तव में पढ़ना चाहते हैं तो भाई लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके पढ़ लीजिएगा। लेकिन कोई भी ऐसा कमेंट मत करना कि सर ये चैप्टर आपने पूरा नहीं पढ़ा है, क्योंकि हमने ऑलरेडी पूरा पढ़ लिया है और अभी वक्त है तो मैं आगे चल के इसका एक बार वन शॉट और भी कर लूँगा, जिसमें मैं इस पार्ट को पूरा टारगेट कर लूँगा बच्चों। ठीक है, तो आज के लिए फिर इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much और मेहनत करते रहना, ऑल द वेरी बेस्ट। जाने से पहले एक लाइन आपके लिए, जाने से पहले एक लाइन आपके लिए बोलकर जाऊंगा। यहाँ पे जाने से पहले एक लाइन है आपके लिए कि पानी को बर्फ बदलने में वक्त लगता है और ढले हुए सूरज को निकलने में वक्त लगता है, है ना। और थोड़ा धीरज रख, थोड़ा और जोर लगा, किस्मत के जंग लगे दरवाजे को खुलने में थोड़ा वक्त लगता है। तो ये वक्त आपका भी बदलेगा, बहुत कुछ जो है आप भी चेंज लेके आओगे अपनी लाइफ में, लेकिन पहले थोड़ा सा और मेहनत करना आप लोग स्टार्ट कर दीजिए। इस सेशन में लास्ट तक आप बने रहे। अब क्योंकि साढ़े छः बजे जो है मुझे कहीं जाना भी होता है तो इसलिए साढ़े छः बज गया है, दो ही तीन मिनट बचा हुआ है। तो आज के लिए फिर इतना ही। अगर ये चैप्टर वास्तव में पूरा करना चाहते हैं तो फिर आप लोग पूरा कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। ओके बच्चों, थैंक यू सो मच, मेहनत करते रहना, थैंक यू सो मच। और अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना था बहुत सारे बच्चों को, तो मैं इसका नोट्स जो है ना वो आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। Okay, bye bye, take care, thank you so much.